हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि गर्भावस्था के दौरान beta hone ke कौन-कौन से सिम्टम होते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस टॉपिक को लेकर जो गर्भवती महिलाएं हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड रहती हैं, बहुत ज़्यादा उतावली भी रहती हैं कि आने वाले बच्चे का जेंडर क्या है, बेबी लड़का होगा या फिर लड़की होगी, हमें कैसे पता चलेगा। तो आज हम आपको काफ़ी सारे सिम्टम बताएंगे जो काफ़ी सही माने जाते हैं। तो वो कौन से सिम्टम है, इस वीडियो में उसी टॉपिक पर बात होने वाली है। मतलब ladka hone ke lakshan के ऊपर ही बात होगी, लेकिन हमारा मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ सही जानकारी देना है, सिर्फ आपको जागरूक करना है, ठीक है। अगर आप मेरी बातों से सहमत हैं तो ही इस वीडियो को आप देख सकती हैं, क्योंकि हम आपको कभी भी किसी भी वीडियो में गलत जानकारी नहीं देते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। प्यारा सा comment ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें ताकि आपकी हर मनोकामना भगवान जी पूरी करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों, और पास में घंटी है उसे दबाकर ऑल बटन पर प्रेस कर लें। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला जो लक्षण है वो है आपका पेट। जी हाँ दोस्तों, आपने काफ़ी बार सुना होगा, आपने एक आर्टिकल्स में भी देखा होगा कि गर्भवती स्त्री के पेट से कैसे जाने लड़का होगा या फिर लड़की होगी। तो दोस्तों माना जाता है कि अगर गर्भावस्था के दौरान आपका पेट अंडाकार जैसा है, मतलब लंबे आकार में है, नीचे की तरफ ज़्यादा उभरा हुआ अगर आपको नज़र आता है, तो ये संकेत लड़का होने की निशानी होती है। वहीं आपने ऐसा भी सुना होगा कि अगर आपका पेट गोल शेप में है, फुटबॉल जैसा दिखाई देता है, तो ये संकेत बताता है कि आपके घर में पल रहा बच्चा लड़की है। लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है, ये लक्षण कितना काम करता है, चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। दरअसल आपका जो पेट का आकार होता है वो बच्चे की पोजीशन के ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए अगर आपके बेबी की पोजीशन निचले हिस्से में है तो जाहिर सी बात है आपका पेट हमेशा लंबे आकार में दिखेगा, अंडाकार शेप में दिखाई देगा, चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो। ये चीज़ हमारे बेबी के पोजीशन के ऊपर, बेबी के हाइट के ऊपर डिपेंड करती है। मान लीजिए अगर आपके बेबी की जो हाइट है वो कम है या फिर उसका पोजीशन ऊपरी साइड में ज़्यादा है, तो हमेशा आपको आपका पेट गोल शेप में नज़र आएगा और यही इसकी सच्चाई है। ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी था। तो चलिए दूसरे लक्षण के बारे में बात करते हैं, वो है उल्टियाँ ज़्यादा होना, उल्टियाँ कम होना। दोस्तों आपने काफ़ी बार सुना होगा अगर गर्भवती महिला को उल्टी बहुत ज़्यादा होती है During Pregnancy, तो ऐसे में हमेशा लड़की होने के चांसेस होते हैं। वहीं अगर आपको उल्टियाँ बिल्कुल भी नहीं हुई हैं, बिल्कुल भी मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम नहीं हुई है शुरुआती महीनों से ही, तो ऐसे में ये संकेत लड़का होने की निशानी होती है।
लेकिन दोस्तों, इसका सच क्या है वो मैं आपको बताना चाहूँगी। दरअसल होता क्या है, जब आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है ना दोस्तों, तो आपकी बॉडी में काफ़ी बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि आपके हार्मोन्स का लेवल कहीं अप हो जाता है तो कहीं डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से आपको उल्टियों जैसी प्रॉब्लम होती है और किसी महिलाओं में नहीं भी होती है। तो ये चीज़ आपकी बॉडी के ऊपर और आपके हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करती है, ना कि लड़का और लड़की के ऊपर। तो आशा करती हैं आप लोग समझ गए होंगे। देखिए, मैंने आपको सिर्फ सही जानकारी दी है। अगर आप मेरी बातों से सहमत हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। देखिए, कोई भी लक्षण लड़का और लड़की होने का हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है। मैंने आपको क्लियर कर दिया है इस वीडियो में। तो प्लीज़ आप हमेशा अपने प्रेगनेंसी पर ध्यान दें, अपनी डाइट पे फोकस करें, अच्छी अच्छी चीज़ों को शामिल करें ताकि आपका होने वाला बेबी एकदम हेल्दी पैदा हो। तो चलिए आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी टॉपिक पर। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।